जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर सैन्य लाडो लाडलियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel commando academy पर। दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली बहुत सारे बच्चे जिनका एग्जाम 10 जनवरी को SSC GD का, आप सब में इसमें पता है कि कई बच्चों का जो एग्जाम है वो 10 जनवरी से जैसे 20 जनवरी के बीच में, और कुछ जो बच्चे जिनका एग्जाम फरवरी महीने में या एंडिंग में है, तो उन बच्चों का कहना है कि सर ज़्यादा फ़ायदा किसको होता है, जिसका एग्जाम पहले होता है उसको होता है, जिसका एग्जाम एंड में होता है उसको फ़ायदा। अब कई बच्चों का ये भी मानना है, जैसे कुछ लोग भी बोलते हैं कि जो जिनका एग्ज़ाम पहले होता है उनको नॉर्मलाइजेशन के नंबर अच्छे मिल जाते हैं, जिनका एग्ज़ाम बाद में होता है उनको नॉर्मलाइजेशन के नंबर कम मिलते हैं। इस बात में कितनी सच्चाई है और क्या एग्ज़ाम पहले है तो उसका नुकसान है या फ़ायदा, दोनों चीज़। सबसे पहले तो लाडो ध्यान रखिए कि जिसका एग्ज़ाम मान लीजिए दस जनवरी से लेके या स्टार्टिंग में बीस जनवरी तक है या तीस जनवरी तक है, या जिसका एग्ज़ाम अंतिम में है, फ़ायदा किसको होगा ये तो आप भी जानते हो कि जिसका बच्चे का एग्ज़ाम एंड में होगा उसको तैयारी करने का मौका अच्छा मिल जाता है। तैयारी करने के लिए उसको कम से कम तीस दिन का एक्स्ट्रा समय मिल जाता है, जो कि कम नहीं होता है। आप सभी को पता है, आपको कुल मिलाकर इस बार दो माह का समय मिला है। दो महीने उस बच्चे को तीन महीने का समय मिल जाता है, और तीन महीने में भी फ़ायदा ये है कि उस वो हर रोज़ पेपर देखता है कि किस प्रकार के पेपर आ रहे हैं, मुझे किस प्रकार का कंटेंट पढ़ना चाहिए, करंट जीके कितनी पढ़नी चाहिए, पॉलिटिक्स कितनी पढ़नी चाहिए, हिस्ट्री कितनी पढ़नी चाहिए। SSC GD में क्या होता है कि जो एग्जाम आप देख लेना, मैं अभी बोल रहा हूँ आपको, दस जनवरी से जो एग्जाम होंगे आप यहाँ पर देखना, जिस टाइप का पेपर स्टार्टिंग में आता है सेम पूरा पेपर जो तीसों दिन पेपर आते हैं उसी टाइप के सिमिलर ही पेपर आते हैं। क्यों सिमिलर पेपर इसलिए बनाए जाते हैं क्योंकि सभी के लेवल तो एक ही है ना भाई, टेंथ पास लेवल है, एक ही लेवल के ही क्वेश्चन होंगे और हर बार एग्जाम में सेम ही टाइप चलती है। SSC GD में ज़्यादा बदलाव नहीं होता, इस बार जो बदलाव होना वो हो गया। तो जिनका स्टार्टिंग में एग्जाम है उनके सबसे बड़ा चैलेंज तो ये हो गया कि वो पिछले मॉडल पेपर के तरह इस पेपर को हल नहीं कर सकते, क्योंकि इस बार क्वेश्चन कम है, समय भी कम है। तो एक तो चैलेंज उनके लिए ये हो गया, उस चीज़ का भी उनको बहुत सारा डर लग रहा है। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको क्या करना है और इस बात में कितनी सच्चाई है कि जो इनका एग्जाम स्टार्टिंग में होगा उनको नॉर्मलाइजेशन के नंबर अच्छे मिलते हैं। देखिए ये बात थोड़ी सी सच इसलिए है, इसमें कोई वैसे कोई फिक्स फंडा नहीं है। सच इसलिए है कि जब एग्जाम ये स्टार्टिंग में होता है ना, तो बच्चे क्या है, इन बच्चों को समय कम मिला रहता है और जो पेपर है इसमें जो ओवरऑल, जैसे मान के चलिए कि हम उदाहरण के लिए मानते हैं कि एक हज़ार बच्चे बैठे हैं और एक हज़ार बच्चों ने पेपर दिया, सभी के औसत जो नंबर है अगर मान लीजिए पचास से कम है, और जब अंतिम में पेपर हुआ मान के चलिए चौदह फरवरी को, उसमें एक हज़ार बच्चे बेचे और इनका औसत जो नंबर है वो साठ है, तो इसका मतलब क्या हुआ भाई, इसका मतलब कि इस पेपर का लेवल थोड़ा सा आसान है, तो इसमें नॉर्मलाइजेशन का नंबर बढ़ेगा।
ये बात सही है, इसमें कोई झूठ नहीं है। जिनका पेपर स्टार्टिंग में होता है उनको नॉर्मलाइजेशन का थोड़ा सा फायदा ज़्यादा मिलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, इसलिए क्योंकि वो एग्जाम जो हार्ड हो जाता है तो ये फिर बोर्ड ये डिसाइड करता है कि इसमें जो औसत अंक है वो कम आ रहे हैं, इसमें औसत अंक ज़्यादा आ रहे हैं, इसका मतलब ये पेपर ईजी है और ये पेपर हार्ड है। तो जो हार्ड पेपर है उसको लेवल में करने के लिए क्या करते हैं, औसत अंकों में थोड़ी सी बढ़ोतरी कर देते हैं। तो जब औसत में बढ़ोतरी होती है तो हर एक बंदे के नंबर में भी प्लस हो जाता है, ठीक है। लेकिन अब क्या करें, देखिए जिन बच्चों का एग्जाम स्टार्टिंग में है, ध्यान रखिएगा, डिमोटिवेट नहीं होना है, ये नहीं सोचना है कि पेपर में क्या बदलेगा। देखिए समय सभी के पास में अब साठ मिनट का ये चाहिए, आपका स्टार्टिंग में पेपर हो रहा है या चाहे जिसका अंतिम में होगा, इस बात में संदेह नहीं है कि आपको समय कम मिला है पढ़ने का, क्योंकि आपका स्टार्ट में ही पेपर आ गया है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको घबराना नहीं है, अस्सी क्वेश्चन आपको साठ मिनट में करना है। और आप जो भी बच्चा इस बात को ध्यान में रखिए कि दस जनवरी को जैसे आज पेपर देने आप जाओगे, ग्यारह तारीख को जो भी बच्चा जाएगा के लिए तो वही दिन फर्स्ट होगा, हमें उसको ज़्यादा मिल रहा है इस बात में संदेह नहीं है। लेकिन जब सीट पे बैठेगा ना, आपके बता देने से कि पेपर ऐसे ऐसे अटेंड करने से नहीं होता है, जिसकी तैयारी अच्छी होगी वो पेपर को सही समय में कर लेगा, जिसकी तैयारी अच्छी नहीं होगी वो नहीं कर पाएगा। तो आपको अपनी तैयारी पे विश्वास रखना, अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो आपके चाहे दस जनवरी को पेपर हो, बीस जनवरी को या चौदह फरवरी को, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्योंकि पेपर देने चाहे कोई बच्चा है, मान लो उसकी तैयारी नहीं है, उसको चौदह फरवरी को नहीं, आप दिसंबर में भेज देना तो भी उसके पेपर में नंबर नहीं आएंगे। पेपर में जो नंबर आएंगे ना वो आपकी तैयारी के अनुसार आएंगे, ना कि एग्जाम आगे पीछे होने से। थोड़ा सा मैंने बता दिया कि थोड़ा सा फर्क पड़ता है क्योंकि उस बच्चे को थोड़ा सा समय ज़्यादा मिल जाता है और उसको थोड़ा सा नॉलेज भी होता था कंटेंट के बारे में, तो ये तो फर्क पड़ेगा। लेकिन अब जिन बच्चों का एग्जाम स्टार्टिंग में, ध्यान रखिए लाडलो, अस्सी क्वेश्चन इस बार है आपके पास में, जैसे बीस क्वेश्चन आपके जीके के सबसे पहले आपको करना है, उसके बाद में बीस क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, जो मेरी बात बता रहा हूँ इसको अच्छे से ध्यान में रखना, हिंदी के करने, उसके बाद में बीस क्वेश्चन आपको रीजनिंग के करने, मैं आपको बताऊंगा क्यों करने हैं ये भी, और सबसे लास्ट में बीस क्वेश्चन किसके करने लाडलो, मैथ के करने। इसके अलावा ध्यान रखिए कुछ बच्चे क्या करते हैं, देखते रहते हैं, सबसे पहले जब कंप्यूटर पर बैठते हैं तो ऐसे देखते हैं कि हाँ पहले मैथ करूं, चेक करते हैं मैथ का क्वेश्चन पहला, जीके का क्वेश्चन पहला, ऐसे नहीं करना है, चेक वेक कुछ नहीं करना है। जीके चाहे कोई से नंबर पे हो, आपको सबसे पहले जीके करना है, उसके बाद में हिंदी करना है, उसके बाद में रीजनिंग करना है और उसके बाद अंततः मैथ करना है। क्यों? क्योंकि जीके आप जब शुरू में करोगे तो ये मान के चलिए कि आप दस मिनट के अंदर अंदर सारी जीके कर लोगे, हिंदी भी आप दस मिनट के अंदर अंदर कर लोगे, तो यानी बीस मिनट में पहले चालीस क्वेश्चन आप कर चुके होंगे। अब आपके पास में कितना समय बच गया, चालीस मिनट, और क्वेश्चन कितने बचे हैं, चालीस।
समझे बात को? अब आपके पास में 40 मिनट और 40 क्वेश्चन, तो यानी वही SSC GD वाला रेशियो आ गया, 40 मिनट में 40 क्वेश्चन आप आसानी से मैथ और रीजनिंग के कर सकते हैं, क्योंकि रीजनिंग में कुछ आकृतियों वाले क्वेश्चन रहेंगे जिनमें आपको एक मिनट पूरा नहीं लगेगा, मैथ में कुछ कैलकुलेटिव क्वेश्चन रहेंगे जिनमें आपको एक मिनट से भी ज़्यादा समय लगेगा। तो इस हिसाब से पेपर को अटेंड करोगे तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि आपका पेपर पहले है या बाद में। आपको अपनी तैयारी पे विश्वास रखना है, पेपर देने जाओ तो इस बात को ध्यान रखना कि मैंने जितनी तैयारी की है बहुत अच्छी की है और मैं अपनी तैयारी के अनुसार पेपर दूंगा। इस बात को लेकर बिल्कुल डिमोटिवेट नहीं होना है कि मेरा स्टार्टिंग में पेपर आ गया या मैं कैसे करूंगा, पेपर भी इस बार चेंज है, सिलेबस तो वही है ना, सिलेबस थोड़ा ना बदला है भाई। आपको सौ क्वेश्चन आते थे, अस्सी कर दिए, प्रॉब्लम क्या, सिलेबस तो वही है, क्वेश्चन तो उसी सिलेबस में आने हैं या आपकी उसी तैयारी में से आने हैं, इसलिए आपको बिल्कुल चिंतित नहीं होना इस बात को लेकर, ठीक है। और इसी प्रकार इसी क्रम में आपको पेपर अटेंड करना है, अंतिम समय में इस बात का पूरा ध्यान रखें, ठीक है लाडलो। जय हिंद, जय भारत।